नमस्कार दोस्तों, लक्ष्य Prakash में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आपके भी व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल और वीडियो कॉल आ रहे हैं, अगर आप वॉइस कॉल और वीडियो कॉल से परेशान हो चुके हो और अगर आप जो है व्हाट्सएप में वीडियो कॉल और वॉइस कॉल को बंद करना चाहते हो तो किस तरीके से आप व्हाट्सएप में वॉइस और वीडियो कॉल को बंद कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, जब भी आप अपने मोबाइल को यूज़ करते हो और कोई भी जो है आपको व्हाट्सएप पर जो है वॉइस कॉल और वीडियो कॉल करके परेशान कर रहा है तो किस तरीके से आप जो है व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल और वॉइस कॉल का ऑप्शन को आप जो है डिसेबल किस तरीके से कर सकते हो। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना और गाइस आपको ऑल पर सेट कर लेना है, इससे आने वाली हमारी नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। तो चलिए फ्रेंड्स आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ अगर आप भी जानना चाहते हो कि व्हाट्सएप पर हम वीडियो कॉल और जो है वॉइस कॉल को कैसे डिसेबल कर सकते हैं, कैसे बंद कर सकते हैं, जिससे कि कोई भी आपके व्हाट्सएप पर आपको जो है वीडियो कॉल और वॉइस कॉल नहीं कर पाएगा। जैसे ही वो जो है वीडियो कॉल और वॉइस कॉल करेगा उसका जो है कॉल ऑटोमेटिकली कट हो जाएगा, सिर्फ वह जो है मैसेज ही कर पाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले तो यहाँ पर व्हाट्सएप में जाने के बाद व्हाट्सएप में गाइज़ आपको कहीं पर भी ऐसा ऑप्शन नहीं मिलता है जिससे कि आप जो है व्हाट्सएप में वॉइस कॉल और वीडियो कॉल को बंद कर पाओगे। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली आपको जो अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। जैसे ही आप अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाओगे इसके बाद यहाँ पर आपको जो एक ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ऐप मैनेजमेंट या फिर ऐप्स का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन नहीं मिल रहा तो सर्च सेटिंग पर क्लिक करके यहाँ से आप ऐप सर्च कर ऐप जो है सर्च कर सकते हो। जैसे आप ऐप सर्च करोगे इसके बाद यहाँ पर जो है ऐप्स का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो जैसे आप ऐप्स ऑप्शन पर क्लिक करोगे, ऐप्स ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है और इसके बाद आपके मोबाइल के सभी एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको सिंपली गाइस व्हाट्सएप एप्लीकेशन को आपको ढूंढना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको व्हाट्सएप एप्लीकेशन को आप सर्च भी कर सकते हो। यहाँ पर जैसे आप व्हाट्सएप एप्लीकेशन टाइप करोगे इसके बाद व्हाट्सएप एप्लीकेशन आ जाएगी और आपको व्हाट्सएप एप्लीकेशन पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको ऐप परमिशन पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है अपनी परमिशन को यहाँ पर आपको डिसेबल कर देना। तो यहाँ पर सबसे पहले कैमरा ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद कैमरे की परमिशन को आपको डिसेबल करना है और इसके बाद आपको बैक आना है और इसके बाद यहाँ पर आपको माइक्रोफोन की परमिशन को भी डिसेबल कर देना है और इसके बाद यहाँ से आपको फिर से बैक आना और यहाँ पर आपको जो है आपको जो है इस कॉल लॉग की ऑप्शन को भी आपको डिसेबल रखना है और इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे की ओर टेलीफोन ऑप्शन को भी आपको जो है डिसेबल कर देना है। और इतना करने के बाद यहाँ से आपको जो है बाहर आ जाना है। यहाँ पर आपको जो एक माइक्रोफोन का ऑप्शन मिला है, यहाँ पर इसकी परमिशन को भी आपको डिसेबल रखना है और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कैमरे की और माइक्रोफोन और टेलीफोन की सारी जो है परमिशन मैंने डिसेबल कर दी है। इससे इससे होगा ये कि जब भी व्हाट्सएप में आपको कोई वीडियो कॉल या फिर वॉइस कॉल करेगा तो व्हाट्सएप की जो है ये परमिशन अलाउ नहीं रहेगी, कैमरे कैमरे की और माइक्रोफोन की जो है एक्सेस परमिशन जो है अलाउ नहीं रहेगी, तो कोई भी आपको जो है वीडियो कॉल और वॉइस कॉल नहीं कर पाएगा। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल और वॉइस कॉल को आप जो है बंद कर सकते हो। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।